इस question में आप देख सकते हैं कि जो denominator आपका पड़ा हुआ है 6 cos x plus 4 sin x अगर आप इसका derivative निकालिए तो क्या हैगा आपका 6 minus 6 sin x और plus क्या जायेगा 4 cos x आ जायेगा ठीक है जो अगर वहाँ से आप common कर लीजिए 3 common कर लीजिए 2 common कर लीजिए तो वो numerator का क्या है एक तरह से derivative है तो यह आपका initial observation होना चाहिए कि इस question में हम किस चीज को substitute करें ठीक है वैसे यह direct क्या है f dash x upon f x वाली format है तो वहाँ से भी हम इसको कर सकते हैं हम आपको substitution से बता देते हैं इसको तो हमने क्या किया let 6 cos x plus 4 sin x equals to t है तो यह हो जाएगा आपका minus 6 sin x और plus 4 cos x dx किसके equal हो जाएगा आपका dt के equal हो जाएगा यहां से आप 2 common कर लो तो 2 common कर लोगे आप तो यह हो जाएगा आपका 4 sorry 2 cos x positive term हम पहले लिख ले रहे हैं और minus 3 sin x dx equals to dt हो जाएगा लेकिन numerator अपना absorb कर यह numerator से इतना पड़ा हुआ है तो इस 2 को हम नीचे ले जाएगा यहां पर dt by 2 ठीक है अब आप अपने original question को t में convert कर लीजे या आपका dummy variable t है उसमें convert कर लीजे तो क्या हो जाएगा आपका यह bracket और dx मिलके क्या बन जाएगे? dt by 2 बन जाएगे तो that become dt by 2 whole upon यह आपने t यह zoom किया था ठीक है अब यह जो 1y2 है इसको आप बाहर कर सकते हो ठीक है इसी step में बाहर कर लेते हैं अब यहां से क्या हो गया आपका dt by t या यूं कहें dt into 1 by t तो 1 by t log t का derivative होता है इसका मतलब 1 by t जो होगा इसका anti derivative log t हो जाएगा तो यहां पर क्या लिख सकते हैं 1 by 2 log और mod t लिखते हैं कि log की domain जो होती है positive होती है positive number के लिए defined होता है plus c अब यहां से t के term में तो छोड़ेंगे नहीं answer क्योंकि हमारा dummy variable है कोई u assume कर सकता है कोई v assume कर सकता है ठीक है खैर तो हमें original variable जो भी हमें दिया गया है उसमें हम case पे रख देते हैं हम लोग log of mod 6 cos x plus 4 sin x plus आपका क्या हो गया c हो गया that is your final answer